नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ में भूगोल। इससे पहले भी हमने और कई वीडियो बनाए थे जिसमें हमने छत्तीसगढ़ के कला एवं संस्कृति, जनजातियां तथा छत्तीसगढ़ के पूरा संपूर्ण इतिहास के ऊपर, छत्तीसगढ़ का प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास और आपके लिए आधुनिक कालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास, सबके ऊपर हमने चर्चा कर लिया था। उसके ऊपर प्रश्न अभ्यास बना लिया था, पूरे टॉपिक वाइज चीजों को पढ़ चुके थे। आज हम देखेंगे, आज हम प्रारंभ करेंगे, आज हम श्री गणेश करेंगे छत्तीसगढ़ का भूगोल। सर छत्तीसगढ़ का भूगोल भी क्या है, बहुत बड़ा है। तो आज के टॉपिक में हम क्या कवर करने वाले हैं तो आपको दिखेगा पीछे में। सबसे पहले देखेंगे हम छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक विभाजन, उसके बाद देखेंगे छत्तीसगढ़ में पर्वत पठार कि कौन सा पठार सबसे बड़ा है, कौन सा पठार सबसे छोटा है, कौन सबसे ज्यादा विस्तृत है। इसमें चोटियां भी आएंगी कि अगर सर छत्तीसगढ़ में अगर चोटियां हैं तो कौन चोटी सबसे ऊंची है, पीक बोलते हैं जी, जी कौन सा हाईएस्ट पीक है उसकी बात कर रहे हैं। अगर बात कर रहा है सॉइल का, मिट्टी की बात कर रहा है कि छत्तीसगढ़ में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है, किसका विस्तार सबसे ज्यादा है, किसका विस्तार सबसे कम है। उसके बाद देखेंगे अगर मिट्टियां हैं तो उसका स्थानीय नाम क्या है और कौन सी मिट्टी किस फसल के लिए क्या होती है, सबसे ज्यादा उपयोगी या सर्व उपयोगी होती है। क्लियर जी। उसके बाद देखेंगे जलवायु <clears throat> कि अगर छत्तीसगढ़ की जलवायु है तो जलवायु किस प्रकार की है, अगर यहाँ वर्षा होती है तो किन हवाओं से वर्षा होती है, अगर यहाँ पे शीतकालीन वर्षा होती है तो कैसी होती है, यहाँ पे कौन सबसे ज्यादा गर्म स्थल है, कौन सबसे ज्यादा आपके लिए क्या है जी वर्षा वाला स्थल है, छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा गर्मी कहाँ पड़ती है, सबसे ज्यादा ठंड कहाँ पड़ता है। सभी प्रश्नों को हाँ आज के हम इस वीडियो में क्या करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं। क्लियर जी। तो चलिए बिना किसी बिना किसी देर के, बिना किसी विलंब के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का, जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ का भूगोल। क्लियर जी। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, <clears throat> छत्तीसगढ़ भारत के किस भूभाग या प्राकृतिक प्रदेश का हिस्सा है। सबसे पहले क्या लिखा है आपको, पर्वतीय प्रदेश, दूसरा लिखा है प्रायद्वीपीय पठार, तीसरा लिखा है क्या, उत्तर का विशाल मैदान, उसके बाद चौथा लिखा है तटीय प्रदेश या द्वीप समूह। आपको अगर इसार सर पढ़ाए हैं तो इसार सर इन सभी के ऊपर आपके लिए एक चर्चा कर चुके हैं। चूंकि अब मैं इसको पढ़ा रहा हूं और मेरे टॉपिक में आ गया तो मुझे बताना पड़ेगा भाई। क्लियर। <coughs> सबसे पहले तो <coughs> देखते हैं कि छत्तीसगढ़ भारत के किस भूभाग का हिस्सा है। आंसर आप लेके चलिए कौन सा, प्रायद्वीपीय पठार। अब इसका थोड़ा इतिहास अपन जानने का, समझने का एक कोशिश करते हैं। देखिए भाई, ठीक है, सबसे पहले अगर आप प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी देखे होगे तो उसमें क्या था, ये मान लो आपके यहाँ पृथ्वी, तो क्या था, पूरा जो दुनिया है दो रूपों में क्या था जी, विभक्त था। ठीक है, पहला ये देखिए, थोड़ा सा चर्चा कर रहा हूं भाई, आपका भूगोल का पार्ट है, विश्व भूगोल का पार्ट है, लेकिन आपके जानने योग्य है, यहां से आपको पेपर में प्रश्न आते हैं। क्लियर जी? अगर आप देखोगे <coughs> तो एक जो था पूरा जलीय भाग था और दूसरा था क्या आपके लिए थलीय भाग। जलीय भाग मतलब जिसमें केवल जल भरा था, और दूसरा था आपके लिए थलीय भाग जिसको पूरा भूमि बोल सकते हैं। क्लियर जी? अब यही जो भूमि है बाद में क्या हुआ, अलग अलग रूपों में टूटा, इसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं। देखिए ये सबसे पहले मान के चलता हूं, अगर ये क्या है आपके लिए भूमि वाला पार्ट है, तो ये जो भूमि वाला पार्ट है ये क्या हुआ था आपके लिए दो पार्ट में से क्या हुआ था, डिवाइड हुआ था। अरे यस और नो, इसको क्या बोलते थे उस टाइम पे, अंगारा लैंड, और इसको बोला जाता था क्या, गोंडवाना लैंड। यहां से प्रश्न बनेंगे भाई, इसलिए बता रहा हूं ना आपको, जबरदस्ती नहीं बता रहा हूं। अंगारा लैंड, दूसरा गोंडवाना लैंड। अब ये अगेन टूटते हैं तो ये किस में टूटेगा आपके लिए, ऐसा, ये ऐसा आपके लिए टूटेगा, दिखाई देगा। <clears throat> ये आपके लिए रहेगा क्या, उत्तरी अमेरिका। ये रहेगा आपके लिए क्या, दक्षिणी अमेरिका। ये आपके लिए रहेगा क्या, यूरेशियन प्लेट, यूरेशियन प्लेट। और ये था आपके लिए, तो ये बाद में और डिवाइड होगा, तो जब ये डिवाइड होगा तो आपको ऐसा कुछ मिलेगा, ऐसा कुछ मिलेगा, ऐसा कुछ मिलेगा और ऐसा। ठीक है जी। ये आपके लिए एक रहता अफ्रीका, एक महाद्वीप है ना। दूसरा आप देखते हो ये मेडागास्कर, आप क्या देखोगे, एक एनिमेशन मूवी देखोगे तो आपके लिए मेडागास्कर बनता है, आपके लिए अंटार्कटिका बनता है, और हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो था ऑस्ट्रेलिया। ये ऑस्ट्रेलिया से कितना 7.1 अरब साल पहले, मतलब 71 मिलियन ईयर पहले की बात है। यहां से क्या होता है, एक भूभाग टूटता है इस शेप में, इसी शेप को बोला जाता है आपके लिए क्या, भारत में प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय पठार। क्लियर जी। तो हमको ये प्रायद्वीपीय पठार याद रखना है। अगर आप इंडिया का मैप बनाओगे ऐसा, ये अगर आपके लिए ऐसे इंडिया का मैप बन रहा है जी, क्लियर, तो ये जो पोर्शन है <clears throat> पूरा, ये पोर्शन हमारे लिए पहले से नहीं था। अगर आप भारत को देखोगे, एक्चुअल भारत को देखोगे, जो ऑस्ट्रेलिया से क्या हुआ था, अलग हुआ था, विभाजित हुआ था, तो ये ये वाला सेक्शन है भाई, अगर मैं बोलूँ तो, तो ये जो नीचे वाला सेक्शन है इसी को बोला जाता है <coughs> आपके लिए क्या, प्रायद्वीपीय पठार। तो ये जो प्रायद्वीपीय पठार है उसी का हिस्सा है भाई छत्तीसगढ़ आपके लिए। तो आपको याद रखना हमारा राज्य छत्तीसगढ़, हमारा राज्य छत्तीसगढ़ जो है वो आपके लिए क्या प्रायद्वीपीय पठार का क्या हिस्सा है। आपको यहाँ से और प्रश्न बनते हैं। अगर आप भारत के भूगोल के दृष्टिकोण से देखोगे तो ये जो पर्वतीय क्या है प्रदेश है, ये देश के का सबसे या विश्व का सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है भाई, नवीन पर्वत श्रृंखला। और इसी में आपके लिए क्या आता है, हिमालय। अब हिमालय भी पढ़ोगे तो आप चार ठोक हिमालय पढ़ोगे, चारों हिमालय के नाम क्या क्या है जी, ट्रांस हिमालय आपके लिए क्या है, ग्रेट या महान हिमालय, फिर आता है आपके लिए लघु हिमालय, और आपके लिए आता है क्या, शिवालिक हिमालय। आपको ये चारों का अगर पूछेगा निर्माण का कालखंड कौन सा है, तो ये कब बने थे, टर्सरी, टर्सरी काल पे क्या हुआ था, इनका निर्माण हुआ था। क्लियर जी। अब टर्सरी काल के भी अगर अंदर चले जाओगे तो आपको याद रखना, अच्छा उधर तो बन नहीं रहा है मुझे, तो मैं इधर लिख देता हूं आपके लिए क्या, सबसे पहले महान <clears throat> हिमालय, लघु हिमालय, और आपके लिए आता है क्या, शिवालिक हिमालय। तो आपको याद रखना पीएमओ, पीएमओ उल्टा, जैसे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस याद रख लेना, तो पी से याद रखना है आपको क्या, प्लायोसेन, आपको एम से याद रखना मायोसिन, और ओ से याद रखना ओलिगोसिन। ये तीन आपके जो कालखंड है इसमें निर्माण हुआ था आपके लिए महान हिमालय का, लघु हिमालय का और शिवालिक हिमालय का। क्लियर जी। तो आपको याद रखना ये सब चीजें, यहाँ से भी आपके लिए प्रश्न बनता है। आपको याद रखना प्रायद्वीपीय पठार, ये है गोंडवाना लैंड का हिस्सा। तो आपको ये पूछा जाता है कि आपके लिए जो प्रायद्वीपीय पठार है किसका हिस्सा है, गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। आपको पूछेगा कि भारत का सबसे पुराना, तो भारत का सबसे पुराना स्थल है या पुराना हिस्सा है भाई ये आपके लिए। जो उत्तर भारत देखते हो इधर, <clears throat> ये पूरा गंगा के मैदान के बाद अगर आप इधर देखोगे तो ये जो है वो बाद में बना, ये है पूरा भारत का सबसे पुराना पार्ट। अगर आप देखोगे आपको एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाई देगा, यहाँ पूरे अगर एशिया में देखोगे तो एक जगह इधर आपको गिर नेशनल पार्क पड़ेगा। तो ये जो गिर नेशनल पार्क है कहाँ पे है आप कमेंट करके बताएंगे। गिर नेशनल पार्क पूछता है आपको छत्तीसगढ़ कि ये गिर नेशनल पार्क है, तो ये गिर नेशनल पार्क में ही आपके लिए क्या मिलते हैं, बब्बर शेर। ये बब्बर शेर को हम लोग क्या बोलते हैं जी, लॉयन बोलते हैं ना। तो आप ये सोचिए पूरे एशिया में केवल गिर नेशनल पार्क में ही वो जो लॉयन है वो क्यों मिलते हैं। आपको मैं डील करूंगा तो एक बार और बताऊंगा, क्लियर। तो उसके लिए एक सेपरेट क्वेश्चन बनाया हुआ हूं मैं, तो वहां इसको डील करूंगा। आप देखोगे आपके लिए ये था अफ्रीका, अफ्रीका से टूट के क्या हुआ जी, ऑस्ट्रेलिया अलग हुआ, और जब ऑस्ट्रेलिया से अलग हुआ तो ये वाला जो पोर्शन है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सह्याद्री, या पश्चिमी घाट, तो पश्चिमी <laughs> घाट में ही आपको क्या मिलेगा? गिर नेशनल पार्क। चूंकि आप अफ्रीका में देखोगे वहां मिलते हैं आपको बब्बर शेर, लेकिन जो ये आपका सह्याद्री का या पश्चिमी घाट का, ये पश्चिमी घाट वाला हिस्सा ही किससे अलग हुआ है? ऑस्ट्रेलिया से। और ऑस्ट्रेलिया का वही हिस्सा किससे अलग हुआ था? अफ्रीका से। इसीलिए आपको याद रखना है क्या, प्रायद्वीपीय पठार का जो पश्चिमी घाट है उसी में आपके लिए गिर नेशनल पार्क पड़ता है। तो आपके लिए अफ्रीका में जो आपको क्या मिलता है जी, बब्बर शेर या शेरा वाली माता का जो शेर मिलता है, लॉयन बोलते हैं, वो हमारे भारत में भी मिलता है। क्लियर जी? तो याद रखना ये, अगर आपसे एक चीज पूछा जाए, <coughs> खांसी आ रहा है भाई क्षमा करें, महू इंसान और भगवान तो ना, महू खा सकता हूँ। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या कि आपका जो गिर नेशनल पार्क है वहां पे आपको क्या मिलता है? बब्बर शेर। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना है उत्तर भारत का या उत्तर का विशाल मैदान। ये उत्तर का जो विशाल मैदान आता है ये बीच वाला पोर्शन, मतलब ये तो आपके लिए हो गया पर्वतीय प्रदेश या सीधा सीधा बोल सकते हैं हिमालय। नीचे आपके लिए क्या है जी? <coughs> प्रायद्वीपीय पठार। ये जो बीच वाला हिस्सा है ये है भाई भारत का नवीनतम। नवीनतम मतलब क्या होता है? नए भी, भी नया, तो नवीनतम क्या है? संरचना है। ये प्रश्न भी आपको पूछा जाता है कि भारत का नवीनतम संरचना निम्न में से कौन है। आपको चार ऑप्शन सेम टू सेम मिलेगा, लेकिन ऑप्शन आएगा क्या? उत्तर का विशाल मैदान। अब ये नवीनतम संरचना क्या चीज होता है समझिए। एक होता है न्यू और दूसरा होता है लेटेस्ट। इंग्लिश में अलग अलग वर्ड है, न्यू और लेटेस्ट। जैसे आप एक हफ्ते में दो ठो क्या लेते हो? जूता। एक जूता आज से सात दिन पहले लियो, एक जूता कल लियो, <coughs> दोनों जूता कभी तक आप पहने नहीं हो और दोनों आपके लिए क्या है? नया जूता है। लेकिन जो एक हफ्ते पहले जूता लिए थे उसको नया जूता बोलोगे और जो कल जूता लिए थे उसको नवीनतम बोलोगे। नए में भी नया, मतलब एक होता है न्यू जो एक हफ्ता पहले लिए थे और लेटेस्ट मतलब जो कल लिए थे, समझे? तो आपको पूछेगा कि भारत का नवीनतम संरचना क्या है, तो ये है भैया आपके लिए कौन सा? उत्तर भारत का या उत्तर का विशाल मैदान। क्लियर जी? जिसे पूरा बोलते हैं आप, अगर पूरा गंगा का अगर आप देखोगे द्वाब क्षेत्र या पूरा गंगा नदी का बेसिन क्षेत्र, तो वो है आपके लिए क्या? उत्तर भारत का विशाल मैदान। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, आपके लिए जितने बड़ी बड़ी नदियां हैं सबका आपका जो आपके लिए क्या मिलेगा? प्रवाह स्थल मिलेगा। तो जो बेसिन का निर्माण करते हैं उसी को बोला जाएगा क्या आपके लिए? उत्तर का विशाल मैदान। क्लियर? आगे बढ़े क्या जी, हमारे लिए प्रश्न को जितना डील करना था हम कर चुके हैं। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको।
प्राकृतिक प्रदेश का सही क्रम का चयन कीजिए। आप ऐसे सवालों को रट नहीं सकते। अब देखिए भाई, इसको अपन क्या करते हैं, सीधा पढ़ने की कोशिश करते हैं एक नए जगह से। तो आप देखिए, अगर छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक आप क्या करोगे, प्राकृतिक विभाजन करोगे। प्राकृतिक विभाजन को इंग्लिश में बोल सकते हैं भाई आपके लिए नेचुरल क्लासिफिकेशन या फिजिकल क्लासिफिकेशन। क्लियर जी? अगर मैं बना रहा हूं यहाँ छत्तीसगढ़ ऐसा, अच्छा अभी तक एक भी बार छत्तीसगढ़ नहीं बनाया था क्या आप लोग के लिए? हाँ, मेरा भी जांगर सर गया है क्या? हाँ, मेरा जांगर सर गया है तभी पढ़ा रहा हूँ। नहीं <clears throat> ये भाई, ये आपके लिए छत्तीसगढ़ एकदम चलता फिरता छत्तीसगढ़ है। तो अगर आप छत्तीसगढ़ को ऐसे बनाए, पूरे जिले बना लीजिए, ठीक है। अरे एकदम आसान है बनाना भाई, कोई बड़ा भारी बात नहीं है कि चार साल लगेगा करके। कोमल सर आपको कितने में, तीस सेकंड में बनाना सिखा देंगे। क्लियर? तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आपको ये देखना है अगर छत्तीसगढ़ का विभाजन होगा तो कितने रूपों में होगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये होता है भाई आपके लिए चार रूपों में। तो हमको देखना है वो चार रूप कौन कौन से। सबसे पहली बोला जाता है क्या, सरगुजा बेसिन। नाम से आपको क्लियर होना चाहिए कि कौन सा जगह किधर है करके। पहला आपके लिए सरगुजा बेसिन, दूसरा बोला जाता है आपके लिए पाट प्रदेश, तीसरा बोला जाता है महानदी बेसिन, और चौथा बोला जाता है आपके लिए क्या, दंडकारण्य का पठार। अगर आप ये चारों को या करके भी लिख सकते हैं, आपको पेपर में दो टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल या प्रयोग आपको दिखाई देगा। ये जो सरगुजा बेसिन है इसी को बोलते हैं पूर्वी बघेलखंड का पठार, पूर्वी बघेलखंड का पठार। क्लियर जी? दूसरा याद रखना है पाट प्रदेश। ये जो पाट प्रदेश है इसको बोला जाता है क्या, जसपुर सामरी पाट प्रदेश। क्लियर? <clears throat> दूसरा उसके बाद है महानदी बेसिन, या इसी को बोला जाता है भाई क्या, छत्तीसगढ़ का मैदान। क्लियर जी? और दंडकारण्य के पठार को दंडकारण्य का पठार ही बोलते हैं। क्लियर? अब हमको देखना है कि सर ये कितना लंबा और कितना चौड़ा है, अर्थात सबका क्षेत्रफल देख लेते हैं और किधर कितना कितना है अलॉटमेंट ये भी देख लेते हैं। अगर आप देखोगे किसको, सरगुजा बेसिन को, तो सरगुजा बेसिन आप ऐसे मान लीजिए ये इतना, मतलब पूरा आपके लिए क्या रहेगा <coughs> इसी में कोरिया, उसके बाद सूरजपुर रहेगा, कुछ हिस्सा बलरामपुर का रहेगा ये इधर वाला, और कुछ हिस्सा आपको किधर मिलेगा, इधर सरगुजा का भी, मतलब कुछ हिस्सा आपको छोड़ना है सरगुजा का और कुछ हिस्सा आपके लिए पूरा का पूरा जशपुर।
और उसके बाद ले लेना है आपको ऊपर बलरामपुर, लेकिन बलरामपुर भी आधा है। क्लियर जी? तो इसको ये, ये वाला पोर्शन है, इसको बोला जा रहा है पहला नंबर। पहला नंबर मतलब क्या? सरगुजा बेसिन। दूसरा हमारे लिए ये वाला क्षेत्र है, इसे बोला जा रहा है क्या? पाट प्रदेश। ठीक है। तीसरा ये जो पूरा बड़ा रीजन है, अगर मैं निकाल दूं एक छोटे से हिस्से को इधर दो जगह, एक आता है आपके लिए मोहेला, उसके बाद एक जगह आता है मानपुर। ये दोनों मोहेला मानपुर अभी वर्तमान के जिले में है जी, आपको मिलेगा ये कहाँ पे? राजनांदगांव जिला में। लेकिन जब नया जिला बनेगा अंबागढ़ चौकी, मोहेला और मानपुर, तो उसका हिस्सा हो जाएगा। क्लियर? तो ये मोहेला मानपुर ले लेंगे कहाँ? राजनांदगांव से, और पूरा आपके लिए बस्तर संभाग, ये इसको बोला जाता है क्या? दंडकारण्य का पठार। क्लियर जी? और इसके छोड़ मतलब पूरा दुर्ग संभाग, पूरा रायपुर संभाग और पूरा आपके लिए बिलासपुर संभाग, इसको बोला जाता है कि आपके लिए महानदी बेसिन, या इसी को बोलते हैं हम लोग क्या? छत्तीसगढ़ का मैदान। <clears throat> अब देखिए भाई, आपको जैसा दिख रहा है ना, आप बिल्कुल आंसर वैसे ही लेंगे। सबसे बड़ा आपके लिए क्या दिख रहा है? महानदी बेसिन। उसके बाद दूसरा क्या है आपके लिए? दंडकारण्य का पठार। तीसरा है आपके लिए कौन सा जी? इसको बोल रहे हैं हम लोग क्या? सरगुजा बेसिन या पूर्वी बघेलखंड का पठार। उसके बाद आता है आपके लिए पाट प्रदेश। लेकिन ऐसे में याद नहीं होगा तो अपन सीधा इसका डेटा देख लेते हैं कि कौन कितना लंबा कितना चौड़ा है। क्लियर जी? सबसे पहले अपन चलते हैं किसके लिए? सरगुजा बेसिन। आप मैं जैसे पढ़ा रहा हूं उसको देखते चलिए, एक लाइन में याद होगा, मेरी गारंटी है। क्लियर जी? <clears throat> थोड़ा मोटा कर लेते, देखिए आपको एक लिखना है, दो लिखना है, फिर तीन लिखना है। तीन दूनी कितना होता है भाई? छह, और छह और दो कितना होता है? आठ। तो आपको याद रखना इक्कीस हजार आठ सौ तिरपन स्क्वायर किलोमीटर है आपके लिए कौन सा? सरगुजा बेसिन। देखते हैं जशपुर सामरी पाट प्रदेश, ये है छह दो कितना होता है भाई? आठ। तो आपको याद रखना है छह दो आठ, मतलब बैसठ सौ आठ स्क्वायर किलोमीटर है आपके लिए कौन सा? पाट प्रदेश। देखना है हमको महानदी बेसिन या छत्तीसगढ़ का मैदान, ये कितना है? तो ये छह ले लेना और ये आठ ले लेना। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है छह और आठ, बीच में लगा दो जीरो, <coughs> एक वर्ल्ड कप को घटा दो, तो एक वर्ल्ड कप कितने साल का होता है? चार, मतलब आपको याद रखना है सिक्सटी फोर। तो आपको याद रखना है sixty eight zero sixty four square kilometre. ये है आपके लिए कौन सा? महानदी बेसिन या छत्तीसगढ़ का मैदान। और लास्ट में याद रखना है हमको दंडकारण्य का पठार। क्लियर जी? ये दंडकारण्य का पठार एकदम आसान है, तो इसको याद रख लो तीन जीरो नौ जीरो छह जीरो, <coughs> मतलब छह दूनी सॉरी तीन दूनी छह, तीन तिया नौ। तो आपको याद रखना तीस का ये वाला पोर्शन काट दो, मतलब क्या है तीन नौ जीरो छह और जीरो स्क्वायर किलोमीटर।
ये है, ये इतने बड़े किलोमीटर में देखिए पहले नंबर में आपके लिए कौन आएगा, महानदी बेसिन या छत्तीसगढ़ का मैदान। अगर आप इसका परसेंटेज देखना चाहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कई बार आपको सही जोड़ी में पूछ सकता है। आप छत्तीसगढ़ पीएससी बनाओ, छत्तीसगढ़ व्यापम बनाओ, क्लियर जी। तो देखिए <coughs> इसको ले लो पचास दशमलव तीन चार प्रतिशत, क्लियर जी। तो आपको याद रखना है तीन चार पांच, क्लियर। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना सरगुजा बेसिन, तो आपको याद रखना है क्या, सोलह दशमलव एक छह प्रतिशत, क्लियर जी। आपको याद रखना है क्या, पाट प्रदेश ये है आपके लिए चार दशमलव पाँच नौ प्रतिशत, और आपके लिए है कौन, दंडकारण्य का पठार अट्ठाईस दशमलव नौ एक प्रतिशत। आपको वो घटते से बढ़ते क्रम में दे सकता है, बढ़ते से घटते क्रम में दे सकता है, आपको ऐसे दे सकता है। सही जोड़ी बनाने के लिए हो सकता है आपके लिए क्या दे दे, क्षेत्रफल दे दे या आपको प्रतिशत दे दे। तो आपको भाई सभी चीजों के लिए रेडी रहना है कि वो प्रश्न कैसे पूछेगा। अब देखिए अगर हम क्रम जमाएं तो ये हमारे लिए पहला नंबर, क्लियर जी, पचास प्रतिशत। दूसरा अगर आप देखोगे दंडकारण्य का पठार, ये दूसरा नंबर। तीसरा है हमारे लिए कौन सा, सरगुजा बेसिन, और चौथा है हमारे लिए कौन सा, पाट प्रदेश। तो अब चलते हैं हमारे प्रश्न के लिए, क्लियर जी। तो ये अच्छा एक टिपिकल क्वेश्चन और बन सकता है, अगर आप पढ़ते चल रहे हैं सब चीजों को पढ़ते चलिए भाई। इसका पाट प्रदेश का आपको क्या पूछ सकता है, दिशा। तो आपको याद रखना है ये किधर पड़ रहा है भाई, उत्तर पूर्व में। ये आपके लिए कहाँ पड़ रहा है, उत्तर दिशा में। ये आपके लिए कहाँ पड़ रहा है, मध्य में। आपके लिए क्या, महानदी बेसिन, और इसको याद रखना है आपको दक्षिण में। प्रश्न आपको कुछ भी पूछ सकता है क्या, परीक्षा पर की इच्छा है, हमारा इच्छा थोड़ा ना, हमारे इच्छा से रहता तो अभी तक तो हम डिप्टी कलेक्टर बन जा रहे थे, तो हमारा इच्छा थोड़ा ना चलता है, वो तो पर की इच्छा है। क्लियर जी, आपको बस तैयार रहना कि आपको। अब देखिए पहला छत्तीसगढ़ का मैदान था क्या, ठीक। <clears throat> उसके बाद हम लोग को क्या देखना था, दंडकारण्य का पठार ये था क्या, पचास दशमलव तीन चार प्रतिशत। उसके बाद ये कितना था, twenty eight point nine one प्रतिशत। आप अगर देखोगे सरगुजा बेसिन सोलह दशमलव एक छह प्रतिशत, पाट प्रदेश ये क्या था, four point nine five nine प्रतिशत। तो आपके लिए आंसर है कौन सा, बी। क्लियर जी। तो आपको ऐसे धीरे धीरे एकदम निरंतर बढ़ते रहना है। क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला चलना है हमको अगले प्रश्न के लिए। <coughs> खांस लूं ना भाई। छत्तीसगढ़ में विस्तृत चट्टानों का सही क्रम चुने। आपको क्रम चुनने बोल रहा है तो आपको याद होना चाहिए कि अगर चट्टान का निर्माण होता है तो उसका क्रम क्या है। आप बताइए भाई, एकदम छोटा सा ट्रिक है, आपको क्या याद रखना है, आधा कवि गोद। आपको क्या याद रखना है? आधा कवि गोद। तो आ से याद रखना है क्या? आर्कियन। आर्कियन सबसे पहली बना, तो इसके टूटने से क्या बना था आपके लिए? धारवाड़। धारवाड़ क्रम के अब किससे? अपघटन, सॉरी अपक्षय से क्या बना था आपके लिए? कड़प्पा, या कुछ बुक किसी क्या बोलता है? कुड़प्पा। कुड़प्पा क्रम के चट्टान बने। इसके अपक्षय से क्या बना है आपके लिए? विंध्यन। विंध्यन या इसी, हाँ विंध्यन क्रम के चट्टान बोल सकते हैं। उसके बाद याद रखना गो, गो से याद रखना है क्या आपके लिए? गोंडवाना। गोंडवाना क्रम के चट्टान बनते हैं। और लास्ट में बनता है आपके पास क्या? दक्कन ट्रैप। अब आपको देखना है कि छत्तीसगढ़ में क्या मिलता है। ये तो आपको भारत में मेनली मिलता है। इसके बाद आता है आपको टर्सरी युग, और टर्सरी युग में बनता है आपके लिए क्या? हिमालय। चारों हिमालय, ट्रांस हिमालय, महान हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय। तो आपके लिए छह हो गया, एक दो तीन <clears throat> चार पांच और छह। अगर आप पूरे भारत में भूगर्भिक संरचना पढ़ेंगे आपको ये छह तो दिखेगा, सातवां में दिखता है आपको टर्सरी काल का। तो अगर आप टर्सरी काल के लिए चलोगे तो टर्सरी काल में आपको चार मिलते हैं। उसके बाद आता है क्वाटरनरी काल, और क्वाटरनरी काल में आपको बना है उत्तर भारत का विशाल मैदान। लेकिन हमको अभी देखना है कहाँ? छत्तीसगढ़ का। छत्तीसगढ़ में है भाई आपके लिए आर्कियन। तो देखिए आपके लिए विकट आसान है, मैं आपके लिए चीजें एकदम आसान कर दे रहा हूं। आप कोई सा भी बुक पढ़ें, मेरी गारंटी है आपको क्वेश्चन बनेंगे। आप देखिए आर्कियन, आर्कियन सीधा ले ले आप 50%, छत्तीसगढ़ में 50% है आर्कियन चट्टान। दूसरा कड़प्पा, दूसरा छोड़ना है, तीसरा का याद रखना है। ये अगर 50 है तो इसका आधा 25 से 30%, ठीक है। अब उसका <clears throat> विंध्यन फिर दूसरा छोड़ देना है, ये हमारे लिए परसेंटेज नहीं लिखता बुक। अगर आप बुक में पढ़ोगे छत्तीसगढ़ का कोई पब्लिकेशन का बुक, आपको मैं ये नहीं बोल रहा। उसके बाद गोंडवाना, तो गोंडवाना आपको लिए लगभग कितना पर, परसेंट मिलता है? 17 या 17%। फिर दक्कन ट्रैप का भी आपके लिए क्या नहीं मिलता परसेंट। हमको याद रखना आर्कियन, आर्कियन सबसे पहले किसमें, इसमें भी है, इसमें भी है। उसके बाद क्या पढ़े, कड़प्पा, तो हाँ ये पहला कड़प्पा, ये दूसरा, फिर क्या याद रखना है कड़प्पा। तीसरे में क्या है सबसे ज्यादा गोंडवाना। उसके बाद क्या है हमारे लिए <laughs> धारवाड़। उसके बाद अगर और लास्ट में आएगा तब आ जाएगा हमारे लिए क्या, दक्कन ट्रैप। तो यह है भाई आपके लिए क्रम। देखिए आपको ये प्रश्न दो रूप में और पूछ सकता है, और सही क्रम चुने बोला था, ये आपको नहीं बोला था कि आपको बढ़ते क्रम चुनना है कि घटते क्रम चुनना है। ये लिखा था क्या, नहीं लिखा था ना। लेकिन इसमें आप घटते क्रम में देखोगे तो घटते क्रम में क्या है, सबसे लास्ट में धारवाड़, फिर कड़प्पा, फिर आर्कियन, फिर गोंडवाना। तो आपको याद रखना है ये भाई सही क्रम ये है कि ऊपर से नीचे। तो ये हो गया हमारे लिए घटते क्रम। इसी प्रश्न को आपको पूछ सकता है बढ़ते क्रम में। क्लियर जी? तो आपको चीजों को समझते समझते चलना है। क्लियर? आगे बढ़े क्या? ये आपके लिए हुआ, आपको ये चीजें भी याद होनी चाहिए। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला प्रश्न है हमारा, <coughs> मुख्यतः धारवाड़ क्रम के चट्टानों का विस्तार किस भौतिक प्रदेश में है? अब देखिए चट्टान ऐसे तो नहीं है कि अगर सर ऊपर में फैले तो मैं यही डाल रहा हूँ या नीचे फैले तो यही डाल रहा हूँ, ऐसे थोड़ा ना है भाई। अब ये भी क्या है, अपने मन से नहीं होता। जैसे जैसे क्या होता है पूरे पृथ्वी में अंतरक्रियाएं होती है, इंटरएक्टिविटीज होती है, उसके अकॉर्डिंग उसके अनुसार इसमें क्या होते हैं बदलाव आते हैं, तब आपके यहाँ चट्टानों का निर्माण होता है। क्लियर? अब देखिए सबसे पहले क्या बोल रहा है, पूर्वी बघेलखंड का पठार। यहां से आपको आठ क्वेश्चन मैं बताने वाला हूं जो आपको पेपर में पूछते हैं। हो सकता है मैं दस या बारह क्वेश्चन भी बता दूं, तो आप चीजों को देख के चलिए। पहला आपके लिए क्या, पूर्वी बघेलखंड का पठार, दूसरा आपके लिए पाट प्रदेश, तीसरा आपके लिए क्या, छत्तीसगढ़ का मैदान, और चौथा है आपके लिए क्या, दंडकारण्य का पठार। क्लियर जी? अब देखिए देखते हैं सबसे पहले पूर्वी बघेलखंड का पठार, ये हमारे लिए कितना प्रतिशत था, सोलह दशमलव एक छह प्रतिशत। पाट प्रदेश कितना था, चार दशमलव पांच नौ प्रतिशत। आपके लिए था क्या, छत्तीसगढ़ का मैदान, ये कितना था, पचास दशमलव तीन चार प्रतिशत। आप एक चीजों को एक बार, दो बार, दस बार लिखो, आपको एक ही घंटा में सब चीजें याद हो जानी चाहिए। क्लियर जी? आगे याद रखना है दंडकारण्य का पठार 28.91%। क्लियर? चट्टानों का विस्तार पूछ रहा है तो चट्टानों का विस्तार चलते हैं भाई। सबसे पहले याद रखना है दंडकारण्य का पठार, ये है सबसे नीचे, तो धारवाड़। तो अगर मैं यहाँ लिख रहा हूं धारवाड़, तो धार क्या चीज रहता है जी, धार मतलब लोहा रहता है, और लोहा आपके लिए क्या रहता है, गरु रहता है, वजन रहता है, वेटी रहता है, हैवी रहता है। तो आपको याद रखना है धारवाड़ क्रम के चट्टान कहाँ मिलते हैं आपको, दंडकारण्य के पठार में। <clears throat> दूसरा है आपके लिए छत्तीसगढ़ का मैदान। अगर आप छत्तीसगढ़ का मैदान देखोगे तो जितना सीमेंट फैक्ट्री मिलेगा आपको बिलासपुर संभाग में, दुर्ग संभाग में और रायपुर संभाग में मिलेगा। कारण क्या है कि जो छत्तीसगढ़ का मैदान है यहाँ मिलता है हमको क्या, कड़प्पा क्रम के चट्टान। क्लियर? ये प्रश्न भी आपको पूछा हुआ है। पाट प्रदेश, पाट प्रदेश में आपको मिलता है क्या, दक्कन ट्रेप। और आपको याद रखना है क्या, पूर्वी बघेलखंड का पठार, पूर्वी बघेलखंड के पठार में मिलता है हमको क्या, गोंडवाना क्रम के चट्टान। अरे यस और नो, लेकिन इन सब जगहों में हमको मिलता है क्या, आर्कियन आर्कियन, क्योंकि भाई 50 परसेंट था ना आर्कियन, और ये है आपके लिए आर्कियन। ये चारों जगह मिलेगा, लेकिन अगर पूछेगा आर्कियन के छोड़ तो आपको पूर्वी बघेलखंड के पठार में मुख्य रूप से पूछ रहा हूं, ऐसा नहीं कि धारवाड़ क्रम के चट्टान वहां नहीं मिल सकते, लेकिन मुख्य रूप से क्या मिलते हैं, गोंडवाना क्रम के चट्टान, पाट प्रदेश में दक्कन ट्रैप, छत्तीसगढ़ का मैदान में कड़प्पा, और आपको याद रखना है दंडकारण्य के पठार में क्या, धारवाड़ क्रम के चट्टान। क्लियर, आगे बढ़े क्या। अब आपको पूछेगा कि अगर ये चट्टान है तो इसमें किस किस प्रकार के आपको खनिज मिलते हैं, ये प्रश्न तो लाजमी है, आपको पूछ सकता है। तो आपको याद रखना धार <clears throat> धार किसमें रहता है, लोहा और टीना रहता है ना, लोहा और टीना में धार रहता है जी, हाथ कटा जाएगा। तब आपको याद रखना लौह अयस्क, मतलब कच्चा लोहा बोल रहा है, आयरन ओर की बात कर रहा है वो। क्लियर जी, आपको याद रखना ये धारवाड़ क्रम के चट्टान, ये धारवाड़ के क्रम के चट्टान में एक और चीज मिलता है टीन, तो आपको याद रखना है टीन। क्लियर जी, आपको याद रखना है टीन। टीन से आपको एक प्रश्न और पूछता है कि पूरे देश में आपके लिए टीन के आपके किसमें जी उत्पादन में छत्तीसगढ़ का कितना आ, नंबर है, कितना क्रम है। आपको याद रखना देश का हंड्रेड परसेंट टीन का उत्पादन केवल कौन करता है, छत्तीसगढ़ करता है, हमारा राज्य करता है। तो आपको याद रखना टीन जो होता है, टीन का हंड्रेड परसेंट उत्पादन कौन करता है आपके लिए, छत्तीसगढ़ राज्य। दूसरा याद रखना आयरन, <clears throat> देखो तो ये धारवाड़ क्रम के चट्टाने हैं, मतलब कोई ना कोई तो ऐसा आपके पास क्या होगा, पहाड़ी होगा जहां से इसका क्या करते होंगे जी, निष्कर्षण करते होंगे, उसको निकालते होंगे। तो आपको याद रखना है धारवाड़ क्रम के चट्टानों के लिए छत्तीसगढ़ का एक फेमस आपके लिए क्या है जी, बैलाडीला की पहाड़ी। तो आपको याद रखना है बैलाडीला की पहाड़ी, यहां से छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा आपके लिए क्या निकाला जाता है, लोहा। और ये जो बैलाडीला की पहाड़ी है, यहाँ पे जो खान है, यहाँ जो खदान है, वो एशिया का सबसे प्राचीनतम खदान है। प्राचीनतम आपके लिए क्या है, खदान है, खान है। तो ये याद रखना भाई, बैलाडीला की पहाड़ी। क्लियर, आपको सब प्रश्न पूछे हुए मैं कोई भी चीज नहीं बताता आपको, ये मेरे कमेंट करके बताना है। पूछता है छत्तीसगढ़, आपको एनएमडीसी बैलाडीला, ये प्रश्न में आपको पूछता है कि एनएम एनएमडीसी बैलाडीला का स्थापना कब हुआ था, आपको मेरे की स्थापना में बताना है भाई, ठीक है। और दूसरा आपको एक प्रश्न और पूछ रहा हूं कि छत्तीसगढ़ का वह कौन सा स्थल है जहां पहली बार लौह अयस्क निकाला गया था, उस ग्राम का मेरे को, उस गांव का मेरे को नाम आपको कमेंट करके बताना। क्लियर जी, सब चीजें मैं पढ़ा सकता हूं, लेकिन उसके लिए हम लोग चलेंगे उद्योग वाले सेक्शन में। क्लियर, अभी नहीं बताऊंगा मैं।
<coughs> आगे चले क्या, अगला याद रखना है हमको क्या, कड़प्पा, ठीक है जी। अब याद रखना कड़प्पा, एक जन आदमी रिस कटप्पा, अपन भांचल मार रही ऐसे मामा रिस कंस मामा, आपको याद है ना, बार बार हमारे लिए मेमे शेयर होता था कि कि बाहुबली को कटप्पा ने क्यों मारा, तो कटप्पा ने बाहुबली क्या लगा दिया था, चूना। तो आपको याद रखना कटप्पा, आपको याद रखना कड़प्पा, आपको याद रखना है चूना, तो आपको याद रखना है भाई चूना पत्थर। अब ये चूना पत्थर से दो प्रश्न ये पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक आपके लिए चूना पत्थर का उत्पादन कहाँ से होता है, आप मेरे कमेंट करके बताएं भाई कहाँ से होता है। मैं बता देता हूँ बलौदा बाजार से। <coughs> बलौदा बाजार से होता है ना। और बलौदा बाजार में मैं आपको छह ठो सीमेंट फैक्ट्री का नाम बता रहा हूँ, वो छह सीमेंट फैक्ट्री कौन कौन से गांव में है आपको ये कमेंट करके बताना है। तो आपके लिए है कौन सा, लास उगे। आपको क्या याद रखना है, लास उगे। तो एल से याद रखना है आपके लिए क्या, लाफार्ज। ए से याद रखना है आपको क्या, अंबुजा। उसके बाद एस से याद रखना है श्री सीमेंट। ए से याद रखना है आपको क्या, यू से अल्ट्राटेक सीमेंट। आपको याद रखना है जी से आपको याद रखना है क्या, ग्रासिम सीमेंट। और आपको ई से याद रखना है क्या, इमामी सीमेंट। ये छह सीमेंट फैक्ट्री आपको पड़ता है एकमात्र जिला में, कहाँ, बलौदा बाजार। चूंकि भाई सीमेंट फैक्ट्री के लिए आपके लिए जो रॉ मटेरियल होता है, जो कच्चा पदार्थ होता है, वो हमारे लिए क्या होता है, चूना पत्थर। तो चूना पत्थर जहां रहेगा, हमको अगर वहीं से खोदेंगे और वहीं से हम लोग क्या करेंगे, सीमेंट का प्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे, तो आपके लिए एक जिला है कौन सा, बलौदा बाजार। इसी जिला को बोला जाता है क्या, सीमेंट, क्या, सीमेंट <clears throat> फैक्ट्री का हब। सीमेंट फैक्ट्री का हब मतलब <clears throat> अगर आपको पूछा जाएगा पूरे छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा आपके लिए सीमेंट उत्पादन कहाँ होता है, बलौदा बाजार में होता है। पूरे अगर देश में 28 राज्य, आपके पास अभी तो 8 केंद्र प्रशासित राज्य हो गए, सबको जोड़ोगे 36 ठो होता है। अगर 36 राज्य और केंद्र प्रशासित राज्य है, उसमें छत्तीसगढ़ राज्य को, सॉरी देश को लगभग 17 से 18% प्रोडक्शन किसका देता है, अकेले सीमेंट फैक्ट्री का। इसीलिए आप देखोगे छत्तीसगढ़ में अभी जो रोड बनता है वो किससे बनता है भाई, सीमेंट से, क्योंकि हम सीमेंट बहुत उत्पादन कर रहे हैं। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया। अभी लौह अयस्क के बारे में भी बताऊंगा आपको, कोयला के बारे में भी बताऊंगा। क्लियर जी, आगे चले क्या। <coughs> देखिए जब भी किसी चीज को पढ़ते हैं ना, अगर आप छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हो और आपको छत्तीसगढ़िया होने में प्राउड नहीं है ना तो मजा नहीं आएगा। क्यों भाई? छत्तीसगढ़ ऐसा एक राज्य है ना जिसके पास हर चीज है। हमारे पास बहुत सारे नदियां हैं, हमारे पास फैक्ट्रियां हैं। आप अगर देखोगे छत्तीसगढ़ को बाहर दो चीजों के लिए भारी जाना जाता है। मैं एक मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन पे था, मैं जैसे ही अपना इंट्रोडक्शन दिया और बताया कि I am from Raipur Chhattisgarh, जैसी छत्तीसगढ़ वर्ड सुने ना तो उनके दिमाग में क्या आया कि यहाँ के लोग नक्सलाइट होते हैं और दूसरा सबसे ज्यादा गरीब लोग होते हैं। कभी आइए छत्तीसगढ़, तब पता चलेगा कि छत्तीसगढ़ में क्या चीज है। छत्तीसगढ़ में फैक्ट्री के फैक्ट्री के लिए छत्तीसगढ़ बहुत विख्यात है भाई, पूरे कहाँ पे, विश्व में, आपके लिए कहाँ, पूरे भारत में। और विश्व का बात किया हूं तो आपके लिए भिलाई स्टील प्लांट आएगा। तो थोड़े देर में चर्चा करते हैं हम लोग किसके लिए, भिलाई स्टील प्लांट। आपको याद रखना है क्या, गोंडवाना क्रम के चट्टान। तो गोंडवाना क्रम के चट्टान से आपको क्या मिलता है, गुड़। <coughs> अब बिना जूता बिना चप्पल के चलो, गोड़ बोलते हैं ना पैर को, पैर आपके लिए क्या हो जाएगा, गंदा। गंदा मतलब करिया, करिया मतलब क्या याद रखना, कोयला। तो आपको याद रखना है क्या, कोयला। तो कोयला आपको मिलता है कहाँ से, गोंडवाना क्रम के चट्टान से। क्लियर जी। आपको याद रखना है क्या, दक्कन ट्रेप। मैं सिर्फ ये ट्रेप वर्ड को पकड़ता हूँ, ये मेरे को इंग्लिश नाम लगता है, तो इंग्लिश नाम से एक खनिज का नाम याद रखना है। क्या बोलते हैं उसको, बॉक्साइट। तो आपको याद रखना है बॉक्साइट। क्लियर जी। आपको कितने सारे प्रश्न बन रहे हैं देखिए, आपके लिए चार तो ये पहले पढ़ा दिया था, ये चार आपके लिए <clears throat> चट्टान पूछेगा। इन चट्टानों में कौन से आपके लिए क्या मिलते हैं जी, वो क्या बोलते हैं, खनिज मिलते हैं, ये भी आपको पूछा जाता है। अब देखिए चूना पत्थर डील कर दिया हूं, लॉ एस का डील कर दिया हूं। आपको एक चीज बताना है कि भिलाई स्टील प्लांट इसका स्थापना कब हुआ था, ये आपको बताना है मुझे। क्लियर जी, कि भिलाई स्टील प्लांट का स्थापना कब हुआ था। क्लियर जी। कौन से पंचवर्षीय योजना में आया था, कौन से पंचवर्षीय योजना में आया था। अगर आप बता सके कि इसमें आंशिक उत्पादन, सब प्रश्न पूछता है, मैं आपको उद्योग वाले सेक्शन में बताऊंगा आंशिक उत्पादन, और आपको पूछेगा वो पूर्ण उत्पादन। सब चीज मेरे कमेंट करके बताएं, पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे। क्लियर। आगे बढ़े क्या, आगे चलना है हमको किसके लिए, गोंडवाना क्रम के चट्टान। अब आपको पूछेगा गोंडवाना, यहाँ क्या मिल रहा है, कोयला। आपको या, <coughs> याद रखना है कि एशिया का सबसे बड़ा कोयला उत्पादन क्षेत्र कौन सा है, वो क्षेत्र है आपके लिए कौन सा, दीपका और गेवरा। दीपका गेवरा का जो आपके लिए क्या खान है, तो आपको याद रखना है दीपका गेवरा। दीपका गेवरा का जो खदान है ये एशिया का सबसे बड़ा कोयला खदान है, जहां से कोयला का उत्पादन किया जाता है। क्लियर जी। तो आपको ये बताना है कि ये जो दीपका और गेवरा है छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है। क्लियर जी। पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे। आगे बढ़े क्या, अगला चलते हैं हम लोग अगले अगले प्रश्न के लिए। <clears throat> रामगढ़ की पहाड़ी रामगिरी की पहाड़ी किस पर्वत श्रृंखला का या किस पर्वत श्रृंखला का भाग है? <coughs> आपके लिए दिया है क्या? विंध्यन पर्वत श्रृंखला, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, छोटा नागपुर का पठार, सह्याद्री पर्वत श्रृंखला। ये है भाई आंसर इसका कौन सा? सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला को हमको याद रखना है, ठीक है। ये जो रामगिरी की, इसी को बोलते हैं हम <coughs> रामगढ़ की पहाड़ी, तो आपको याद रखना है भाई रामगढ़ की पहाड़ी। रामगढ़ की पहाड़ी में आप एक दो चीज देख चुके हो, इसी में क्या पड़ता था आपको? सीता बेंगरा। ये सीता बेंगरा क्या चीज है भाई, आप लोग मेरे को बताएं, मैं पढ़ा चुका हूँ इतिहास में, ठीक है। सीता बेंगरा क्या है, इसी में हमको पड़ता है जोगी मारा की गुफा। तो जोगी मारा की गुफा क्यों इंपॉर्टेंट है ये बताइए आप मेरे कमेंट में। मैं आप कमेंट बॉक्स पढ़ रहा हूँ, आपको रिप्लाई करूंगा 200%। एक दिन बात करूंगा, आज पढ़ा रहा हूँ, कल आपको रिप्लाई कर दूंगा। क्लियर जी? तो आपको बताना है सीता बेंगरा, आपको बताना है जोगी मारा। क्लियर जी? अगर रामगढ़ की पहाड़ी है तो इसके खोजकर्ता कौन है, आप ये भी कमेंट करके बताइए। मैं भी तो देखूं, मेरे पढ़ाने छोड़ आप और दूसरे चीजों को पढ़ रहे हो कि नहीं। क्लियर? आपको याद रखना है सतपुड़ा। तो ये जो मैकल पर्वत है, ये मैकल पर्वत, ये मैकल पर्वत भी किसका हिस्सा है भाई? सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला का। ये पूछा हुआ प्रश्न है। अब ये जो मैकल पर्वत है <coughs> ये आपके लिए क्या है जी? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को क्या करता है जी? पृथक करता है। क्लियर? आपको ये पूछेगा कि ये जो मैकल पर्वत है ये जल विभाजक का काम करता है। आप कमेंट करके बताओ, तो यहीं रोको वीडियो, कहीं पॉज कर दो और मेरे को बताओ कि ये जो जल विभाजक है कौन कौन से अपवाह प्रणाली को अलग करता है। ये करता है किसको? एक है आपके लिए महानदी और दूसरा है कौन सा? नर्मदा। तो आपको याद रखना महानदी, आपको याद रखना है क्या? नर्मदा। दोनों <coughs> अपवाह प्रणाली को क्या करता है? अलग करता है भाई। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला चलना है हमको क्या? विंध्यन पर्वत श्रृंखला, छोटा नागपुर का पठार। छोटा नागपुर के पठार में भारत से आपको प्रश्न पूछता है कि भारत में सर्वाधिक आपके लिए खनिज संसाधन सं, संसाधन का भंडारण, स्टोरेज बोल रहा है कि कौन से एक पठार पे है। आपको याद रखना छोटा नागपुर का पठार देश का लगभग 50% जो आपका खनिज है वो यहीं पे स्टोर्ड है, ऐसा माना जाता है। क्लियर जी? इसको भारत का क्या बोलते हैं आप बताओ? जैसे भोरमदेव को छत्तीसगढ़ का खजुराहो बोलते हैं ना, तो आपके लिए छोटा नागपुर का पठार है, इसको कौन सा संज्ञा दिया गया है पूछता है छत्तीसगढ़, आप मेरे को बताएं संज्ञा क्या है इसका। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? आपको याद रखना सह्याद्री पर्वत श्रृंखला, ये सह्याद्री पर्वत श्रृंखला को आपके लिए बचा के रखा। सह्याद्री पर्वत श्रृंखला है क्या? ये जो सह्याद्री पर्वत श्रृंखला है ना, आप अगर ऐसे पढ़ोगे ये ये इसको बोला जाता है जो पश्चिमी घाट है ना, पश्चिमी घाट में जो पर्वत श्रृंखला है उसी को बोला जाता है आपके लिए क्या भाई, सह्याद्री पर्वत श्रृंखला। अगर हिमालय क्या है, भारत का सबसे बड़ा पर्वत श्रृंखला है, तो वो भारत के बाहर भी है। आपको अगर मैं ये पूछूं भारत के अंदर सबसे बड़ा पर्वत श्रृंखला कौन सा है, तो भारत के अंदर है ये भाई, तो भारत के अंदर सबसे बड़ा पर्वत श्रृंखला है, सबसे बड़ा पर्वत श्रृंखला जो सतत है, लगातार है। तो आपको याद रखना भारत के अंदर सबसे बड़े पर्वत श्रृंखला एक सीरीज है भाई, माउंटेन सीरीज है, आपको याद रखना है कौन सा, सह्याद्री। आपको याद रखना विंध्यन, आपको याद रखना क्या, सतपुड़ा, ये दोनों के मध्य से <clears throat> एक नदी बहती, उसी क्या बोलते हैं, नर्मदा नदी। इन नर्मदा नदी से आपको दो तीन प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले तो आपको याद रखना कि पश्चिमी दिशा में बहने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी है, पश्चिमी दिशा में बहने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी। और आपको याद रखना ये कि ये किसमें बहती है, भ्रंश घाटी में। चूंकि मेरे में आ गया तो मैं बताते जा रहा हूँ, ये मेरा स्टाइल है भाई, जितना आपके लिए ऑप्शन रहता है सबको बता देता हूँ। मैं इसका आंसर आपको बता चुका था, मैं आगे बढ़ता हूँ। क्लियर जी। आगे याद रखना है आपको क्या कि राज्य की सबसे बड़ी ऊंची चोटी कौन सा है। आप देखो ऊंची चोटी है तो आपको नंबर याद होना चाहिए कि सर कितना मीटर ऊंचा है। क्लियर। <coughs> याद रखना गौरलाटा, गौरलाटा कितना है, 1225 मीटर। आपको याद रखना बदरगढ़ या बंदरगढ़ ये है 1176 मीटर। क्लियर जी। आपको याद रखना धारी डोंगर, इसी को शायद शिशुपाल पर्वत भी बोलते हैं क्या, तो शिशुपाल पर्वत याद रखना ये है 899 मीटर। आपको याद रखना नंदीराज की चोटी ये है आपके लिए 1210 मीटर। ये छत्तीसगढ़ की <coughs> सबसे ऊंची चोटी है, ये है छत्तीसगढ़ की दूसरी सबसे ऊंची चोटी। पहले आपको चार सवाल ये कि सबकी ऊंचाई कितनी है, इतना। उसके बाद ये पूछेगा चार अलग अलग रूपों में। इंपॉर्टेंट सवाल है भाई, ये है छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी, मतलब हाईएस्ट पीक की बात कर रहा है ये। क्लियर जी। आपको याद रखना नंदीराज की चोटी ये छत्तीसगढ़ की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है।
ठीक है, बात करूं मैं किसका, बदरगढ़ का, और मैं बात करूं किसका, धारी डोंगर का। तो इसके लिए मैं जब आपको क्या बताया था, डिवाइड करवाया था छत्तीसगढ़ को, मेरे को उसके लिए चलना पड़ेगा यहाँ। देखिए <clears throat> काजी लोड नहीं लेवा तो यहू हक खागे का पढ़त पढ़त, ठीक है, अब ज्यादा मत पढ़ा, ज्यादा मत पढ़ा। देखिए ये है भाई महानदी बेसिन, या इसी को बोलते हैं क्या, छत्तीसगढ़ का मैदान। तो ये जो ये वाला सेक्शन है, सॉरी ये वाला जो सेक्शन है मेरा, इसको बोला जाता है क्या आपके लिए, मैकल पर्वत। क्या बोलते हैं इसी को, मैकल पर्वत। <clears throat> इधर भी आपके लिए पर्वत बनता है, और अगर आप इस साइड भी देखोगे तो ये साइड भी आपके लिए ऊंचा है, तो इसी को बोला जाता है क्या, उच्च भूमि। इसको क्या बोला जाता है, उच्च भूमि। सेपरेट बना दूं क्या, चलो थोड़ा सेपरेट काम कर लेते हैं, मैं भी जांगर चोटा ही नहीं करता। आगे चले क्या जी, यहाँ पहुंचे थे क्या, आगे पहुंचते हैं, ठीक है। आपको मैं यही बना के दिखाता हूँ। अगर ये आपका छत्तीसगढ़ बनाए, नहीं थोड़ा नया पेज ले लेते हैं ज्यादा अच्छा। ये देखिए, ये अगर क्या बनाए अपन छत्तीसगढ़, ठीक, ये आपके लिए छत्तीसगढ़ तैयार, ठीक है। ये आपके लिए क्या हो गया, ऊपर वाला सेक्शन हो गया, ठीक है। ये देखिए भाई, तो ये जो सेक्शन है ना, देखिए ये जो सेक्शन है इसको बोला जाता है मैकल पर्वत। ये है मेरे लिए क्या, मैकल पर्वत। ये हो गया भाई आपके लिए। पहले पूछ रहा था पाट प्रदेश, बताए थे ना आपको। ये हो गया आपके लिए पूरा महानदी बेसिन। तो महानदी बेसिन और मैकल पर्वत का सबसे ऊंचा चोटी है कौन सा आपके लिए, बदरगढ़। अब आप देखोगे यही इसी महानदी बेसिन में आपके लिए क्या मिलता है, ये इसी मैकल पर्वत को बोला जाता है पश्चिमी उच्च भूमि, पश्चिमी उच्च भूमि। और इस साइड को बोला जाता है जो इधर आपके लिए धमतरी, आपके लिए गरियाबंद और आपके लिए महासमुंद, इसको बोला जाता है क्या, पूर्वी उच्च भूमि। तो पश्चिमी उच्च भूमि की सबसे ऊंची चोटी है आपके लिए कौन सा, बदरगढ़, जो क्या था आपके लिए 1176 मीटर। आपके लिए याद रखना है पूर्वी उच्च भूमि, इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वही धारी डोंगर, ये आपके लिए क्या, शिशुपाल पर्वत, उसकी सबसे ऊंची चोटी है, जिसको क्या बोल रहे हैं, एट डबल नाइन मीटर। अब समझ आया, ये आप पढ़ रहे हो क्या <clears throat> बस्तर, यही आपके लिए क्या था, दंडकारण्य का पठार। तो चार <clears throat> अगर आपके पास क्या है भौतिक प्रदेश, उसमें दंडकारण्य की सबसे ऊंची चोटी कौन है आपके लिए, आप पिछला देखे थे ना, ये है भाई देखिए, तो ये आपके लिए दंडकारण्य के पठार का जो चौथा आपके लिए भौतिक प्रदेश है, दंडकारण्य के पठार का भी सबसे ऊंची चोटी है।
ये प्रश्न भी आपको पूछा जाता है। आपको याद रखना छत्तीसगढ़ की दूसरी ऊंची चोटी है, छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है कौन? गौरलाटा। गौरलाटा कहाँ पड़ता है आपके लिए? कुसमी एक तहसील है, कौन से जिला में? बलरामपुर में। आपको ये भी प्रश्न पूछता है कौन सा जिला, तो जिला याद रखेंगे बलरामपुर, पूछा हुआ प्रश्न है। तहसील पूछेगा तब याद रखना कुसमी तहसील, कुसमी तहसील में फैला हुआ है। क्लियर जी। पाट प्रदेश में, तो आपके लिए क्या याद रखना है? सामरी पाट प्रदेश। प्रश्न सब पूछा हुआ है कि अगर पूछेगा गौरलाटा कहाँ स्थित है, सामरी पाट प्रदेश में है, पाट प्रदेश में है, कुसमी तहसील में है, बलरामपुर जिला में है, छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है। याद रखना ये छत्तीसगढ़ का सबसे <coughs> ऊंचा स्थल भी है। तो आपको प्रश्न कैसे भी पूछ सकता है, तो आपको तैयार रहना है, रेडी रहना है। क्लियर जी। बदरगढ़ ये क्या था आपके लिए? पश्चिमी सॉरी महानदी बेसिन या छत्तीसगढ़ के मैदान की सबसे ऊंची चोटी थी। याद रखना नंदीराज दंडकारण्य के पठार की सबसे ऊंची चोटी, छत्तीसगढ़ की दूसरी सबसे ऊंची चोटी। क्लियर जी। आपको प्रश्न ऐसे बनते हैं तो आप चीजों के लिए रेडी रहे। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको। <coughs> देखिए छत्तीसगढ़ में किस मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक है? देखिए लाल पीली मिट्टी लिखा है, लाल रेतीली, काली मिट्टी और लेटेराइट मिट्टी। ये तो याद रखना ये है आपके लिए 50 से 55 प्रतिशत या 50 से 60 प्रतिशत मान लो, अलग अलग बुक है, अलग अलग चीज लिखता है। दूसरा आपको लाल रेतीली मिट्टी लिखता है, तो ये लगभग इसी लाल रेतीली मिट्टी को लाल बलुई मिट्टी भी बोलते हैं भाई, ठीक है। अलग अलग बुक है, आप जिस बुक में पढ़ रहे होगे उसमें लाल बलुई मिट्टी दे देगा और यहाँ ऑप्शन क्या है, रेतीली। मर जाओगे तो मैं मर जाऊंगा ना, तो आपको याद रखना लगभग 25 प्रतिशत ये है। इसके बाद तीसरे नंबर में ये हो गया पहला, ये दूसरा, तीसरा वाला जो है इसमें ऑप्शन में नहीं है, वो है आपके लिए कौन सा, लाल दोमट। परसेंट इन्हीं दोनों का मिलता है आपको, <coughs> काली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी। क्लियर जी। तो ये पहला नंबर में है सबसे ज्यादा, ये दूसरा नंबर में, तीसरे नंबर में आता है आपकी लाल दोमट, चौथा काली मिट्टी, पांचवा है आपके लिए क्या, लेटेराइट मिट्टी। तो आपको क्या पूछा था, छत्तीसगढ़ में किस मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक है? आपके लिए ऑप्शन ये तो हो गए ना, लाल पीली मिट्टी, तो आपको याद रखना 50 से 55 परसेंट है। दूसरा नंबर में आपके लिए क्या है, लाल रेतीली मिट्टी या लाल बलुई मिट्टी। तीसरा याद रखना आपके लिए लाल दोमट मिट्टी, चौथा है आपके लिए क्या, काली मिट्टी, और पांचवा है आपके लिए क्या, लेटेराइट मिट्टी। अभी आज पिछले दो बार का अगर पैटर्न देख रहे हो, छत्तीसगढ़ पीएससी का <clears throat> या सीजी व्यापम का, लॉकडाउन के बाद जितने पेपर हुए सब पेपर को देखोगे वो क्या बोल देता है, घटते से बढ़ते क्रम में जाओ माओ, बढ़ते से घटते क्रम में जमाओ। तो आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए, सीक्वेंस नहीं पता रहेगा तो आप दिक्कत में रहोगे। इसीलिए आप कोशिश करो कि सब चीज आपको डेटा पता होने चाहिए। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला याद रखना है हमको इसी में। अब देख रहे हो <clears throat> बोल रहा है निम्न में से सुमेलित नहीं है। क्या सुमेलित नहीं है? काली मिट्टी क्या बोला जाता है? भर्री बोला जाता है, सही है जी। लाल पीली मिट्टी को मटासी बोलते हैं, क्या सही है जी। लेटेराइट मिट्टी को मुरुम बोलते हैं, क्या सही है जी। और भर्री और मटासी मतलब काली मिट्टी और लाल पीली मिट्टी क्या बोलते हैं? दोमट नहीं, ये गलत है, इसको बोला जाता है डोरसा। आप थोड़ा इसके ऊपर चर्चा करना चाहिए, यहां से आता है प्रश्न। आपको ये जो <coughs> काली मिट्टी है इसी को बोला जाता है कन्हार, और इसी छत्तीसगढ़ी में हम लोग बोलते हैं भर्री। चाहे आपको भर्री ऑप्शन में दे या कन्हार ऑप्शन में दे, इसको छत्तीसगढ़ में बोलते हैं या इसी को बोल सकते हैं स्थानीय नाम। क्लियर जी? तो काली मिट्टी को बोलते हैं भर्री, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, कन्हार। इसी को आप भारत के भूगोल में पढ़ोगे तो आपको पूछेगा कपासी मिट्टी किसको बोलते हैं, कपासी मिट्टी भी किसको बोलते हैं, काली मिट्टी को। आपको याद रखना, इसी को बोलेगा चरनेजम, चरनेजम, चरनेजम मिट्टी। तो अगर विश्व आप <clears throat> विश्व में अगर वर्ल्ड जियोग्राफी पढ़ोगे तो विश्व भूगोल में पढ़ोगे तो एक काली मिट्टी को चरनेजम नाम से क्या करता है, डिफाइन करता है। आपको पूछेगा लावा निर्मित मिट्टी, तो लावा निर्मित मिट्टी भी बोलेगा, तब वो मिट्टी है आपके लिए कौन सा, काली मिट्टी। एक दो तीन चार पांच, पांच प्रश्न आपको यहाँ से बनता है। लाल पीली मिट्टी, इसी मिट्टी को बोलते हैं मटासी। <coughs> याद रखना लाल पीली मिट्टी। तो आप पहले घर किससे लीपते थे भाई, पिलौरी छुही, पिलवरी छुही। आप छत्तीसगढ़िया हो तो आप देखे होगे अगर आपके घर सिगड़ी होगा या चूल्हा होगा तो मम्मी लोग पीला कलर का एक मिट्टी रखते हैं, उसी मिट्टी को बोलते हैं क्या, पिलौरी छुही। अब ये छुही का एडवांस फॉर्म क्या होता है आपके लिए, चूना। तो आपको एक प्रश्न ये पूछा जाएगा कि चूने की प्रधानता या चूना ज्यादा अमाउंट में छत्तीसगढ़ के किस मिट्टी में रहता है, आपको याद बताना है भाई, लाल पीली मिट्टी। आपको प्रश्न यहाँ से भी पूछता है, आपको पूछेगा वो लेटेराइट मिट्टी, तो लेटेराइट मिट्टी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, मुरुम। इसी को बोलते हैं हम लोग मुर्मी, छत्तीसगढ़ी मुर्मी। आप देखे होंगे जैसे बरसात का दिन आता है तो राज्य सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा जब गौरव ग्राम पथ योजना नहीं आया था, मतलब जब गांव में रोड सीमेंटीकरण नहीं होता था, तो हर साल बारिश में आपके लिए क्या किया जाता है, मुरुम डलवाया जाता था। तो ये मुरुम या मुर्मी, इसी छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं भाठा।
भांठा समझ आया? सुबह सुबह भांठा, वही वाला भांठा है, तो बोलते हैं ना सुबह सुबह भांठा जाता, गांव में चलता है, शहर वाले तो <clears throat> स्वच्छ भारत मिशन में रहते हैं, गांव वाले थोड़े प्राकृतिक आदमी लोग रहते हैं, तो वही लोग जाते हैं कहाँ, भांठा। तो जो भांठा बोलते हैं ना, यही भांठा से बना है लेटेराइट मिट्टी, <coughs> मुरमी या मुरुम, या याद रखना है आपको क्या, भांठा। आपको याद रखना भर्री एवं मटासी, मतलब आपके लिए काली मिट्टी और लाल पीली मिट्टी है, इसका जो मिश्रण होता है, इसका जो मिक्सचर होता है, उसी को बोला जाता है डोरसा। अब आपसे एक प्रश्न और पूछता है कि छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक मिट्टी का विस्तार, जैसे आप जाओगे ये देखोगे <coughs> काली मिट्टी, तो काली मिट्टी आपको सिर्फ कहाँ मिलेगा, मैकल पर्वत के आसपास। थोड़ा बहुत आपको रायपुर में धरसीवा विकासखंड में मिल जाएगा, थोड़े बहुत जगह मिलता है आपके लिए क्या, काली मिट्टी या कन्हार मिट्टी। आप और देखोगे लाल पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी बोला जाता है बेसिकली सरगुजा साइड मिलता है करके, लेकिन आप अगर छत्तीसगढ़ में देखोगे एकदम पीला मिट्टी आपको नहीं मिलता। बेसिकली जो मिट्टी का आपको विस्तार मिलेगा उसी मिट्टी को बोलते हैं क्या, ढोरसा मिट्टी। तो ये जो ढोरसा मिट्टी होता है ना, वो आपके लिए भर्री मतलब काली मिट्टी और लाल पीली मिट्टी का क्या होता है आपके पास, विस्तार होता है। अब आप थोड़े देर पहले कंफ्यूज हो जाओगे इससे पहले वाले प्रश्न में क्या, कि सर छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा विस्तार किसका है, लाल पीली मिट्टी का। ये मिट्टी का मुख्य प्रकार है, ये मिट्टी का मिश्रण नहीं है भाई। अगर मिट्टी के मिश्रण के रूप में पूछेगा, एक बार पूछा है लेकिन उस ऑप्शन में <laughs> लाल पीली मिट्टी नहीं था, ठीक है, तो उसमें क्या लिया है वो आंसर डोरसा का, क्योंकि डोरसा होता है भाई पूरे छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाया जाने वाला मिट्टी या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक विस्तृत मिट्टी, नाम क्या है उसका, डोरसा मिट्टी। अब आपको <coughs> ये पूछ देता है कि फलाना फलाना मिट्टी कौन कौन से फसल के लिए एकदम उपयोगी है, तो आपको पूछता है काली मिट्टी। काली मिट्टी चूंकि हम लोग क्या बोलते हैं, कपासी मिट्टी, तो आपको याद रखना ये कपास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और दूसरा आपके लिए क्या, गन्ना। तो ये जो गन्ना और कपास है केवल ये दोनों फसल किसमें लिया जाता है आपके लिए, काली मिट्टी में। क्लियर जी, प्रश्न आपको ये पूछता है कपास और गन्ना दो फसल किसमें उगाया जाता है आपके लिए, काली मिट्टी में। आपको पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक जल धारण वाली मिट्टी कौन सा है, तो सर्वाधिक जल धारण वाली मिट्टी कौन सी है आपके लिए, काली मिट्टी। आपको याद रखना सर्वाधिक उपजाऊ।
सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी भी है भाई। तो यहाँ से आपको चार प्रश्न ऐसे भी बनते हैं, इसका आपके लिए एक स्थानीय नाम पूछता है। क्लियर जी, आपको याद रखना है। फिर क्या, ये <coughs> लेटेराइट मिट्टी, यहां से आपको एक प्रश्न पूछेगा। ये प्रश्न आपको याद रखना है कि भवन निर्माण के लिए, क्या बोला, भवन निर्माण के लिए कौन से मिट्टी का प्रयोग करते हैं। तो आपको याद रखना भाई, भवन निर्माण के लिए यही मुर्मी और भाटा। जब घर में रहता है जी, आप घर बनाए देखे होगे कि घर में नीचे में बेस में क्या डालते हैं, पहले तो आप गिट्टी डालोगे, गिट्टी के ऊपर में क्या डालोगे, मुर्मी, और मुर्मी के ऊपर <coughs> फिर आपको क्या किया जाता है, ढाला जाता है। ऐसने नहीं करोगे तो क्या होगा, घर में बढ़िया टाइल्स लगवा और फिर टाइल्स क्या कर देगा, छांट देगा, बीच से फट जाएगा, क्रैक हो जाएगा, मर जाओगे ना। पढ़ना लिखना जरूरी है। आप पीएससी की तैयारी करो, व्यापम का तैयारी करो। तैयारी केवल पेपर में पास और फेल होने के लिए नहीं होता, किस चीज के लिए भी होता है, अपने ज्ञान के लिए होता है, अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए और व्यक्तित्व के परिष्करण के लिए। आपको अच्छा बोलना आएगा, अच्छा लोगों के साथ रहना आएगा, दुनिया का अच्छे समझ सको और दिमाग लॉजिकल हो जाता है। आप बोलते हैं सर पढ़ने लिखने क्या फायदा, पेपर नहीं निकल रहा है, तो ये बिल्कुल ऐसा बात है जैसे आप ब्रश करोगे, आप बोलोगे सर ब्रश करने क्या फायदा है, छह महीना ब्रश मत करो, अब तब देखना मुंह क्या हाथ रहेगा, पूरा दांत झड़ जा रहेगा, कोई आदमी आपसे बात नहीं करेगा, जिधर जाओगे खुद से कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो ब्रश कर रहे थे, इसका फायदा दिखा ना। तो आप जब पढ़ाई तैयारी करते हो, चालू करते हो, एक साल डेढ़ साल दो साल बाद अपने आप को देखना, जिन आदमी लोग के साथ आप क्या करते थे, घूमते थे, उस आदमी लोग के साथ अगर लफाड़ू है तब की बात, उन लोग के साथ आपके लिए घूमना घूमने का मन नहीं करेगा। वो निब्बा और निब्बी, वो जो भाव चक्र है वहां से निकल जा रहा होगे, जीवन एक नए स्तर पे चलता है, एक नए दिशा पे चलता है, तभी तो कुछ नवनिर्माण का काम सोचोगे जी। क्लियर? अभी ये सब नहीं बताना है मेरे को, आगे चलता हूं अगले प्रश्न के लिए। राज्य में छाया वृष्टि या वृष्टि छाया क्षेत्र निम्न में से कौन सा है? आपको याद रखना मैकल पर्वत, मैकल पर्वत आपके लिए आंसर है। देखते हैं यहां से भी चार छह आठ दस क्वेश्चन आपको बन सकते हैं। पहले याद रखना मैकल पर्वत, ये मैकल पर्वत में ही क्या होता है जी, काली मिट्टी मिलता है। क्लियर? अच्छा, ये मैकल पर्वत किसका हिस्सा है? सतपुड़ा का हिस्सा है, सतपुड़ा पर्वत का। अब ये सतपुड़ा पर्वत को क्या बोलते हैं भाई? जंगलों की रानी। प्रश्न ये भी पूछता है जंगलों की रानी किसको बोलते हैं, तो आपको याद रखना है किसको, इसी को, मैकल पर्वत, सॉरी सतपुड़ा, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला को याद रखना है। मैकल पर्वत श्रृंखला किसका हिस्सा है? सतपुड़ा पर्वत का। क्लियर? आपको याद रखना है अबूझमाड़ की पहाड़ी। ये जो अबूझमाड़ की पहाड़ी है ये आपको बेसिकली मिलता कहाँ है भाई? नारायणपुर में।
आपको पूछेगा कि अबूझमाड़िया जनजाति कहाँ रहता है भाई, तो इसी में रहता है, अबूझमाड़ की पहाड़ी में अबूझमाड़िया जनजाति का निवास स्थल है। क्लियर जी। <clears throat> विशेष पिछड़ी जनजाति पढ़ चुके हैं क्या? आपको याद रखना विशेष पिछड़ी जनजाति। और होशियार लोग पढ़ रहे हो तो एक प्रश्न पूछ रहा हूँ, ये अबूझमाड़िया जनजाति है ना, इसका मुख्य नृत्य कौन सा है मेरे को बताइए। पढ़ाया हूं जनजाति में आता है प्रश्न, आपको मुख्य नृत्य बताना है। आपको याद रखना अबूझमाड़, यहां से आपको प्रश्न पूछता है छत्तीसगढ़ की चेरापूंजी बोलते हैं भाई, सॉरी छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी बोलते हैं। <coughs> मतलब छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होगा आपके लिए? अबूझमाड़ की पहाड़ी में सर्वाधिक वर्षा होगा, छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी बोला जाता है। यहीं पे आपको मिलेगा सर्वश्रेष्ठ गुणवत्ता वाले क्या, सागौन वृक्ष। सागौन का जो वृक्ष होता है, अगर पूछेगा बेस्ट क्वालिटी का या सर्वश्रेष्ठ गुणवत्ता वाला छत्तीसगढ़ के किस जंगलों पे मिलता है? अबूझमाड़ के जंगल में मिलता है भाई। एक घाटी है कौन सा? खुरसेल घाटी। <clears throat> खुरसेल घाटी में मिलता है आपके लिए क्या? छत्तीसगढ़ का बेस्ट क्वालिटी का सागौन। क्लियर जी। <clears throat> यहीं पे एक नदी है जाटलूर नदी, यहीं पे आपके क्या है जी, किसका? मगरमच्छ का संरक्षण हो रहा है। क्लियर? प्रश्न सब पूछता है, जितना पूछ रहा है सबको बता दे रहा हूं। आगे चलते हैं हम लोग किसके लिए, मैन पार्ट। ये मैन पार्ट छत्तीसगढ़ का सबसे ठंडा क्षेत्र है। ये क्षेत्र बोल रहा हूं, शहर का नाम नहीं बता रहा हूं। अगर शहर में पूछोगे सबसे ठंडा शहर, तो सबसे ठंडा शहर या जगह या क्षेत्र या गांव में देखोगे तो वो है आपके लिए अंबिकापुर। अंबिकापुर में आए बाएं ठंडी पड़ता है, तो आपको याद रखना अंबिकापुर सबसे ठंड वाला या सबसे शीत वाला क्षेत्र है आपके लिए, सॉरी सबसे ज्यादा शीतल आपके लिए क्या शहर है, याद रखना अंबिकापुर। जिला पड़ता है आपको कौन सा? सरगुजा। ठीक है भाई, आपको याद रखना है बिलासपुर का मैदान। ये बिलासपुर का मैदान अगर आप महानदी बेसिन को तोड़ोगे तो एक होता है आपके लिए क्या <coughs> रायपुर दुर्गा का मैदान, और दूसरा आता है आपके लिए क्या बिलासपुर रायगढ़ का मैदान। दे रहा है ऑप्शन बिलासपुर का, बिलासपुर का मैदान। आप इसी में देखोगे दो जगह पड़ता है, एक जगह है आपके लिए जांजगीर चांपा, दूसरा जगह है आपके आप में खुद बिलासपुर। आप पहली देखोगे कि सर पहले आपके लिए गर्म जगह कौन था, आप जितने जगह में आप ऑप्शन लगाए होगे पहले ये पहले नंबर में था क्या चांपा, लेकिन अभी वर्तमान 2021-22 की स्थिति में देखोगे तो सबसे गर्म जगह है भाई बिलासपुर।
और आप किसी बुक का पढ़े हो ऐसा नहीं है, हर साल वो गवर्नमेंट का डेटा चेंज होता है, ये लेटेस्ट डेटा के हिसाब से बता रहा हूँ। इससे पहले जांजगीर चांपा था, लेकिन <coughs> अब हो गया कौन, बिलासपुर, और चांपा हो गया आपके लिए दूसरे नंबर में सबसे गर्म जगह। क्लियर जी? आपको याद रखना है मैकल पर्वत छायावृष्टि क्षेत्र होता है, या यहाँ पे अनावृष्टि क्षेत्र भी बोलते हैं, अनावृष्टि। देख रहे हो पेपर कैसे पूछता है, आप सुने नहीं होंगे कभी बाप पुरखा, सर अनावृष्टि क्षेत्र क्या होता है। और जो आपको अबूझमाड़ की पहाड़ी पढ़ाया हूं ना, छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी सर्वाधिक वर्षा, इसी बोल देगा वो क्या, अतिवृष्टि क्षेत्र। अब इसको कहाँ लिखूं मैं, इसी बोल देगा अतिवृष्टि क्षेत्र। निपट लोगे ना, देख रहे हो, अगर पेन कॉपी धर के नहीं बैठे हो और ये सोच रहे होगे कि सर जांगर को बचा लेंगे, नहीं पढ़ सकेंगे, वीडियो बार बार देखना पड़ेगा, ऐसे मत करो, ईमानदारी से पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। क्लियर? आगे चले क्या, तो ये था भाई आपके लिए। अगला प्रश्न चल रहे हैं हम लोग। <coughs> छत्तीसगढ़ में अधिकांश वर्षा किन हवाओं द्वारा होता है? अरब सागर की मानसूनी हवाओं से, बंगाल की खाड़ी की मानसूनी हवाओं से, उत्तर पूर्वी हिमालयन पवनों से और पश्चिमी गर्तों से। तो ऑप्शन है आपके लिए कौन सा, बंगाल की खाड़ी। भाई ऐसे बनाओगे छत्तीसगढ़। क्लियर जी? ये पड़ता है यहाँ छत्तीसगढ़, इधर से ट्रेवल करेगा तो उसको लंबा नहीं पड़ेगा क्या, ये बाजू में जाएगा कूद के सीधा कहाँ, छत्तीसगढ़। तो आपको याद रखना बंगाल की खाड़ी की मानसूनी हवाओं से छत्तीसगढ़ में अधिकांश, मैक्सिमम की बात कर रहा है, मैक्सिमम या अधिकांश रूप से कहाँ हो सकता है, तब आपको याद रखना कहाँ से, बंगाल की खाड़ी की शाखाओं की जो मानसूनी हवाओं हैं वहां से होता है छत्तीसगढ़ में वर्षा। क्लियर? आपसे दो तीन प्रश्न पूछ रहा हूं। अच्छा, पश्चिमी गर्तों से क्या होता है भाई, आपके लिए जो शीतकालीन वर्षा होती है, ये प्रश्न अभी आपको पूछा हुआ है, शीतकालीन वर्षा, शीतकालीन वर्षा किससे होती है, आपको याद रखना पश्चिमी गर्तों से होती है भाई, पश्चिमी गर्तों से। क्लियर जी? आपको मैं दो तीन प्रश्न पूछ रहा हूं, आपको पूछता है छत्तीसगढ़, आपको बताना है। सबसे पहले आपको बताना है क्या, छत्तीसगढ़ की जलवायु, छत्तीसगढ़ की जलवायु क्या है। मैं बहुत ज्यादा चीजें बताता हूं लेकिन दो तीन चीज आपसे पूछ रहा हूं। दूसरा आपको एक प्रश्न पूछ रहा हूं क्या, छत्तीसगढ़ की जो जलवायु है वो किस पर आधारित है, दूसरा प्रश्न। <coughs> तीसरा, लू का जो संबंध है, लू का संबंध मैं आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट में बता दूंगा सब चीज। लू का संबंध उत्तर भारत से है कि दक्षिण भारत से। क्लियर जी? आपको चीजें बतानी है मुझे। क्लियर? कोशिश किया हूं कि आपके लिए जितना टॉपिक लिखा था, जैसे छत्तीसगढ़ का भौतिक विभाजन, आपको इसी में चट्टान देखे हो, इसी में पर्वत देखे हो, इसी में पहाड़ देखे हो, इसी में चोटियां देखे हो, इसी में हम लोग मिट्टी देखें, तो सब चीजों का उसके बाद देखें लास्ट में क्या, जलवायु। अगर इन सब चीजों को पढ़े थे तो हमने कोशिश किया था, एक प्रयास किया था, और सबने मिलके प्रयास किया था कि अपन चीजों को अच्छे से कर पाए, हमको हमारे प्रश्न बनने चाहिए। अब एक काम कर सकते हैं, आप छत्तीसगढ़ का कोई भी पब्लिकेशन का बुक उठाए, अगर मैंने इन टॉपिक्स को पढ़ाया है तो आप कोशिश करें कि क्या आपको वहां से प्रश्न बन रहे हैं। अगर आपसे प्रश्न बनेंगे, एसआई के लिए बनेंगे, छत्तीसगढ़ पीएससी के लिए बनेगा, छत्तीसगढ़ व्यापम का बनेगा, तब मेरा पढ़ाना सफल होगा। क्लियर जी? तो आप निरंतर पढ़ते रहिए और निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।